मुझा नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंख खना हुमियोपेथिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में स्वागत है आज साथ ही हम लोग बात करेंगे, मेडिकल टर्म में मरीजों द्वारा सबसे कॉमनली इस्तमाल करने वाले वर्ड के विशय में, शब्द के विशय में और वह है ऐलर्जी तमाम मरीज आते हैं, डॉक्टर साब ऐलर्जी हो गई यह अलर्जी हो गई, वो अलर्जी हो गई, ऐसे अलर्जी हो गई, वैसी हो गई, इस चीज से हो गई, उस चीज से हो गई, तमाम लेकिन अलर्जी वर्ड उसमें होता है तो आज हम लोग discuss करेंगे आलरजी उसके वीशे में और आपको बताएंगे कि कैसे आप इसके निदान करें सबसे पहले साथियों जान लेते हैं अलरजी होती क्या है अलरजी साथियों आपका जो बाडी होता है उसका एक defensive system होता है कभी क्या वक्त आता है कि आपका बॉड़ी हाइपर सेंसिटीव हो जाता है तो जब आपका external को इंफेक्शन आता है या वह इंफेक्शन नहीं भी होता है कोई भी एलर्जेन होता है जो वास्ता में जिसको आपको इलर्जी नहीं कॉस्ट करनी चाहिए लेकिन आपका इम्यू कीजिए इसको मिल्क प्रॉडक्स ऐलर्जी है कि अधारे मिल्क प्रॉडक्स का इंटेक करा तो जो बॉड़ी का illsystem है उसने आंटीबाडिज बना रखे हैं उन्होंने उसपर अटैक कर दिया और इसको मरीज ने आके तो यह जो बॉड़ी इम्यून का हैपर सिंसिटिव रिस्पॉंस होता है अलर्जिन के विरूद में इसी से उत्पन कंडिशन को अलर्जी कहते हैं कि इसमें साथियों एक बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है कि यहाँ जो है कभी बहुत जल्दी डिवलप हो जाता है बॉड़ी में कभी यह सालों में होता है कभी यह सालों में भी पूरा नहीं हो पाता है एक पार्सियल होता है उस इस्तिती में आपके शरीर में एलर्जी मॉडरेट होती है और अगर जादा response डिवेलप हो जाता है पूरी तरह तो इसको जादा हो जाती है यह जो process होता है बीच का कि allergy डिवेलप होने के लिए जो antibodies generate हो रहे हैं उनको जो immune system जो release करता है उनको पूरा डिवेलप होने के बीच का जो process होता है उसको sanitaryization कहते हैं यहाँ एक बहुत time taking process होता है बात कर लेते हैं साथियों इसके symptoms की allergy में साथियों जिस तरह की allergy वैसा symptom अगर आपके जो है वो nasal allergy है तो छीकों का symptom हा गया अगर आपके RTK रिया है तो इसकिन में आपके बल जाग है अगर आपके मच्छर के काटने से आपके allergy हो जाती ही तो उस तरह की लाली होगे मच्छर ने काटा और भारी घाओ बन गया भारी वो scales आ गया भारी चकत्ता बन गया तो इस तरह का different different manifestations होते हैं बात कर लेते हैं साथियों इसका एक symptom में एक इस्टिती और होती है इसको कहते है एनाफाइलेक्सिस यहां आपको जानकारी होनी चाहिए यहां एक बहुत life-threatening serious condition medical condition होती है जो कि allergies में होती है जैसे क्या होता है हम लोग आम तोर पर allergies को बहुत हलके में लेते हैं लेकिन allergy के में अगर यहां condition आपके chronic condition develop हो गई तो यहां life-threatening होती है जिसमें आपके unconsciousness भी आ जाती है आप बहुत हो जाता है आपको pain बहुत पर जाता है और आपको तकलीफे होती है और एक medical emergency के आप entitled होते हैं इस word को अगर आपके किसी भी चीज की allergy है तो आप इस word को अवश ध्यान में रखें बात कर लेते हैं साथियों उसके कारणों की इसका कारण साथियों जैसा हमने बताया कि जब आपके कोई allergen आता है आपका body का जो immune system होता है वो उसको बहरी particle एक intruder के रूप में एक दुस्मन के रूप में recognize करता है और आपका immune system IgE जो immunoglobin होते हैं वहाँ antibodies release करते हैं और यह antibody उस vicious infection को पहचानते हैं कभी यहाँ जल्दी पहचान लेते हैं कभी इनको पहचानने में वक्त लगता है कभी महीनों का कभी सालों का लेकिन यह पहचानते हैं जित्ता ज्यादा पहचानते हैं उतना ज्यादा आपको इसका बुरा response आता है तो जब यह पहचान लेते हैं तो जब भी वो allergen आपके बॉड़िय आप उसके contact में आते हैं तो आपके यहाँ जो antibodies होते हैं यहाँ उसके हमला कर देते हैं और यहाँ ही आपके manifestation के रूप में विविन विविन जिस तरह का allergen उस तरह का manifestation उस रूप में आपके सामने आते हैं इसकी साथियों इसी लिए diagnosis के लिए डॉक्टर IgE का टेस्ट कराता है कभी आपको allergies रही होंगी तो डॉक्टर ने IgE टेस्ट चरूर कराया होगा या immunoglobin होते हैं जो की blood में release होते हैं और यही प्रतिरोज़क्षमता जो सरीर की है यही आपका antibody बना के आपको सही करने वाली चीज को कष्ट के रूप में आपके सरीर में दे देते हैं यह साथियों बहुत important इस्टिती है आजकल हम लोग के घर सबजियां बनती हैं जादर सबजियों में प्याज पढ़ता है हम लोग होटल जाते हैं तो ऐसा नहीं होता कि ज्यादा तर इस्टिती में कुछ लोग जो प्याज नहीं खाते वो ठीक है लेकिन जो 80% लोग खाते ह हैं वो होटल में इसी लासते जिसमें कि प्याज पढ़ा हो तो अन्ययन यानि प्याज से एलर्जी की होमिवेती में बहुत कारगर दवा है और दवा का अना में थूजा ऊक्सिडेंट डैलिस अगर आपको एलर्जी है प्यास से तो आप थूजा आक्कीडेंट डिंस वन enable पावर में दो दो बून दिन में तीन बार वीक ली ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपका जो अनियन से प्यास से होने वाली इलर्जी है वहाँ खतम हो गई और आप अपने को स्वस्थ बेतर महसूस करने लगे यह दवायती आपके इलर्जी के विशेह में अगर आपके मन में कोई क्वेरी हो तो आप नोटिफिकेशन पैनल में अपनी क्वेरी को लिख सकते हैं या फिर हमारे वाट्साइप नंबर 94-786-3803 पर अपनी क्वेरी को वाट्साइप कर सकते हैं हम कोशिश करेंगे आपको संतोष जवाब दे पाएं उमीद करेंगे इन दमाओं से आपको अलर्जीज में फाइदा हो आपको यह वीडियो साथियों पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को अन्य लोगों को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेजित करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन क्लिक करके सबसे पहले निया वीडियो योही प्राप करते रहिएगा आपका साथियों एकती देर हमाए साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत साथ उबाद के लिएसmam है, उड़े लूहां है आपकार है ंपकार लिएचराः उबाद ख़सो ख़सो झाल झाल